हेलो, स्वागत है आपका free GK के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भाबर। आज का हमारा टॉपिक है Current Affairs से युद्ध अभ्यास। सभी सरकारी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण टॉपिक, चाहे एसएससी हो, यूपीएससी हो, bank, railway, police, army, NDA, हर एग्जाम में यहाँ से एक से लेकर दो क्वेश्चन पूछा जाता है। इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है यह टॉपिक, आप इसको कवर करके ज़रूर जाइएगा। आज के इस वीडियो में आपको 40 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज देखने के लिए मिलेंगे। जितने भी 2021 में जितने भी अभ्यास हुए हैं, सैन्य अभ्यास, सारे आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पर हम और भी पॉइंट्स कवर करेंगे, जैसे कहाँ पर यह आयोजित किए गए और किन सेनाओं के बीच में हुआ है। यह सारे पॉइंट्स मैं आप लोगों को कवर करवाऊंगी। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। दोस्ती पंद्रहवां संस्करण हुआ था 2021 में। यह सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही जवाब होगा इसका मालदीव, भारत एवं श्रीलंका। मालदीव, भारत एवं श्रीलंका के बीच में दोस्ती का दोस्ती पंद्रहवां संस्करण हुआ है 2021 में। देखिए यह कहाँ पर आयोजित हुआ था, क्वेश्चन यह भी पूछा जाता है, तो यह मालदीव में हुआ था। और किन सेनाओं के बीच में हुआ था? इसमें कुछ सेनाएं होती हैं जैसे नौसेना, थल सेना और वायुसेना। ठीक है, तो किन किन सेनाओं के बीच में हुआ था? तो यह नौ सेनाओं के बीच में हुआ था। अगला सवाल है हमारा, कैरेट अभ्यास 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ है? सही जवाब है इसका अमेरिका और बांग्लादेश। कहाँ पर हुआ था? याद रखिएगा, बंगाल की खाड़ी में इसको आयोजित किया गया था। कहाँ पर? बंगाल की खाड़ी में। कौन सी सेनाएं थी इसमें? नौ सेनाएं इसमें शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कॉर्पोरेट 37, ठीक है, ये कौन सा संस्करण था? 37वां सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ है? सही जवाब होगा इसका भारत इंडोनेशिया। सही उत्तर है भारत इंडोनेशिया। कहाँ पर हुआ था, किस स्थान पर आयोजित हुआ था? तो यह हिंद महासागर में हुआ था कॉर्पोरेट 37 अभ्यास, और इसमें भी नौ सेनाएं शामिल थी। अगला सवाल है, एक यूवरिन ग्यारहवां संस्करण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही जवाब है इसका भारत और मालदीव के बीच में। यह मालदीव के कद्दू द्वीप में आयोजित किया गया था और यहाँ पर थल सेनाएं शामिल थीं। कौन कौन सी सेनाओं के बीच में हुआ था? तो थल सेनाओं के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिटमैक्स 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ?
सही उत्तर है इसका भारत, सिंगापुर और थाईलैंड। कहाँ पर हुआ? तो यह अंडमान सागर में आयोजित किया गया था और यहाँ पर नौ सेनाओं के बीच में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शक्ति शक्ति सिक्स्थ 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? ठीक है, ये वी आई का अर्थ क्या होगा? सिक्स्थ। शक्ति सिक्स्थ 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? तो सही उत्तर इसका भारत और फ्रांस के बीच में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। यह भी याद रखिएगा कि किस स्थान पर हुआ है, तो यह फ्रांस में हुआ था, फ्रांस में फ्रीजस पे। और यहाँ इसमें कौन कौन सी सेनाएं शामिल थी? तो थल सेनाएं शामिल। अगला सवाल हमारा, कोंकण शक्ति 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर इसका भारत और ब्रिटेन। कहाँ पर हुआ था आयोजित? अरब सागर में हुआ था और इसमें भी नौ सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, युद्ध अभ्यास 2021 यह सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर इसका भारत और अमेरिका। भारत और अमेरिका के बीच में युद्ध अभ्यास 2021 का सैन्य अभ्यास हुआ है। यह आयोजित किया गया था अलास्का में और इसमें थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अजय वॉरियर 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ है? सही उत्तर इसका भारत और के बीच में। कहाँ पर आयोजित हुआ था? तो यह चौबटिया, उत्तराखंड में जगह है चौबटिया, वहाँ पर आयोजित हुआ था और इसमें थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मालाबार अभ्यास 2021, मालाबार अभ्यास 2021 यह सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर है इसका भारत, अमेरिका, जापान तथा ऑस्ट्रेलिया। भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया के बीच में मालाबार अभ्यास 2021 ये हुआ, ठीक है, यह अभ्यास हुआ था। और ये कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो बंगाल की खाड़ी एवं फिलीपीन सागर में इसको आयोजित किया गया है। इसमें कौन सी सेनाएं शामिल थी? तो इसमें नौ सेनाएं शामिल थी, ठीक है। आपको वैसे पता होगा नौसेना, थल सेना और वायुसेना में क्या फ़र्क है। थल मतलब जो जो धरती पर होती है, ठीक है, जो धरती पर हमारी रक्षा कर रही है वह है थल सेना, जो वायु में हमारी रक्षा करती है वह वायु सेना, और जो पानी में पानी में या फिर समुद्र जैसी जगहों पर हमारी देश की रक्षा करती है वह कौन सी सेना होती है? नौसेना, ठीक है। नौसेना को याद करने का एक और तरीका है, नौ से हो गया नाव, और नाव कहाँ है? पानी में है, ठीक है। तो नौसेना और नाव से आप रिलेट करेंगे तो यह कौन सी सेना होती है? जो पानी में होती है। अगला सवाल है हमारा, जिमैक्स पांचवा 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? यह भी इंपॉर्टेंट है। सही जवाब हो जाएगा इसका भारत और जापान के बीच में हुआ है और यह अरब सागर में आयोजित किया गया था और इसमें नौ सेनाएं शामिल थी। कौन सी सेनाएं? नौ सेनाएं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मित्र शक्ति आठवां संस्करण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही जवाब होगा इसका भारत श्रीलंका। किन के बीच में हुआ? भारत श्रीलंका के बीच में। और कौन सी जगह पर हुआ है? याद रखिएगा यह हुआ है अम्पारा श्रीलंका में। कहाँ पर? अम्पारा श्रीलंका में। कौन सी सेनाएं इसमें शामिल थी? तो थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, समुद्र शक्ति तीसरा संस्करण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के मध्य में हुआ? सही जवाब होगा इसका भारत और इंडोनेशिया के बीच में। कहाँ पर हुआ? तो यह सुंडा जलडमरू मध्य में हुआ। कहाँ पर उसका आयोजन हुआ? सुंडा जलडमरू मध्य में। कौन सी सेनाएं शामिल थी? नौसेना। ठीक है, समुद्र जैसा कुछ भी आपको सुनने के लिए मिले, समुद्र जैसा अभ्यास, तो उसमें कौन सी सेनाएं शामिल होंगी? नौसेना की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, सूर्य किरण पंद्रहवां संस्करण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही जवाब होगा भारत और नेपाल के बीच में। कहाँ पर? तो उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में हुआ था। और इसमें कौन सी सेनाएं शामिल थी? तो थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, आसिंडेक्स चौथा संस्करण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? अगर आप ध्यान से यहाँ पर देखें तो AUS का अर्थ हो गया ऑस्ट्रेलिया और IND का अर्थ हो गया हमारा भारत, इंडिया। तो क्या उत्तर होगा इसका? भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में यह सैन्य अभ्यास हुआ। कौन सा संस्करण था? तो चौथा था। ठीक है, यह भी याद रखिएगा कौन सा संस्करण है। यहाँ पर क्या लिखा है? चौथा संस्करण हुआ था 2021 में भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में। और कहाँ पर हुआ था? तो यह ऑस्ट्रेलिया में आयोजित हुआ था और इसमें नौ सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिम्बेक्स 28वां संस्करण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सही जवाब होगा इसका भारत सिंगापुर। भारत सिंगापुर। कहाँ पर हुआ था आयोजित? तो दक्षिण चीन सागर में हुआ था। और देखिए अगर ये दक्षिण चीन सागर में आयोजित किया गया था तो इसमें कौन सी सेनाएं होंगी शामिल? नौ सेनाएं शामिल होंगी। ठीक है, सागर की बात हो गई, पानी में प्रैक्टिस कर रहे हैं ना, तो पानी में कौन सी सेना होती है? नौ सेना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जापड़। जापड़ 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। जापड़ 2021, 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? याद रखिएगा, सही उत्तर होगा इसका यह बहुराष्ट्रीय अभ्यास था। कैसा था? बहुराष्ट्रीय अभ्यास था। कहाँ पर हुआ था? रूस के निजनी में हुआ है और इसमें वायु सेनाएं थी। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्योंकि इसमें वायु सेनाएं शामिल थी।
वायुसेना बहुत ही आ, कम होती है प्रैक्टिस, तो इसको ज़रूर याद रखिएगा। अगर वायुसेना से रिलेटेड कोई भी सैन्य अभ्यास है तो उसको ज़रूर रट लीजिए, याद कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, साझा भाग्य 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर है इसका पाकिस्तान, चीन, थाईलैंड और मंगोलिया। साझा भाग 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? पाकिस्तान, चीन, थाईलैंड और मंगोलिया के बीच में। कहाँ पर हुआ? तो यह चीन में आयोजित किया गया था और इसमें शामिल थी थल, थल सेना। ठीक है, कौन सी सेना? थल सेना इसमें शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, काजिन पांचवा संस्करण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के मध्य में हुआ? सही उत्तर होगा इसका भारत और कजाकिस्तान। भारत और कजाकिस्तान के मध्य में हुआ। कहाँ पर हुआ? तो यह भी कजाकिस्तान जगह पर हुआ है और इसमें थल सेनाएं शामिल थी। कौन सी सेनाएं? थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जार जायर अल बहर द्वितीय, ठीक है, कौन सा संस्करण था? दूसरा संस्करण था। ये रोमन नंबर में लिखा है, आप जानते होंगे रोमन नंबर में जैसे एक दो तीन, ठीक है, इस तरह से लिखा है, तो आप कंफ्यूज मत होना क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं कि यह कौन सा संस्करण था, 2021 में कौन सा था, 2022 में कौन सा संस्करण होगा, ठीक है, तो यह भी याद रखिएगा। जायर अल बाहर, जायर अल बहर द्वितीय 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर क्या होगा? भारत और कतर के मध्य में हुआ। कहाँ पर हुआ? तो यह फारस की खाड़ी में हुआ है। फारस की खाड़ी पानी वाली जगह है वह, तो बताइए इसमें कौन सी सेनाएं शामिल होंगी? नौ सेनाएं शामिल होंगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अल मोहेद अल हिंदी 2021 सैन्य अभ्यास, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किन किन देशों के बीच में हुआ? सही जवाब होगा भारत और भारत और सऊदी अरब, भारत और सऊदी अरब के मध्य में हुआ। कहाँ पर हुआ? तो यह सऊदी अरब में ही हुआ था आयोजित और इसमें नौ सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सी कैट अभ्यास 2021 यह सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सी कैट अभ्यास 2021, तो यह देखिए भारत और अमेरिका के मध्य में हुआ है। कहाँ पर, कौन सी जगह पे? सिंगापुर में। अब यहाँ पर सी लिखा है मतलब समुद्र की बात हो रही है, तो कौन सी सेनाएं शामिल होंगी इसमें? जी हाँ, नौसेना, ठीक है, नौसेना जो समुद्र में हमारी रक्षा करती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जायेद तलवार 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर होगा इसका भारत और संयुक्त अरब अमीरात के मध्य में हुआ। कहाँ पर हुआ था यह आयोजित? तो अबू धाबी तट पर आयोजित हुआ था और उसमें भी नौ सेनाएं शामिल थी, ठीक है, जायेद तलवार 2021 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोंकण अभ्यास 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ?
सही उत्तर होगा इसका भारत और ब्रिटेन के मध्य में हुआ है। कौन सी जगह पर हुआ था? तो याद रखिएगा यह इंग्लैंड के, इंग्लैंड में हुआ है, वैसे इंग्लैंड में हुआ है और इसमें नौ सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कटलेस एक्सप्रेस 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही उत्तर होगा देखिए बहुराष्ट्रीय अभ्यास था, बहुराष्ट्रीय अभ्यास था और इसमें हमारे भारतीय पोत आईएनएस तलवार ने भी भाग लिया था। ठीक है, इसमें नौ सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा टीटीएक्स 2021 त्रिपक्षीय सैन्य अभ्यास किन किन देशों के मध्य में हुआ? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सही उत्तर होगा भारत, श्रीलंका और मालदीव के बीच में हुआ। ठीक है, यह वर्चुअल टेबल टॉप अभ्यास रहा था। कैसा था? वर्चुअल, वर्चुअल टेबल टॉप अभ्यास था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंद्र अभ्यास का बारहवां संस्करण 2021 में हुआ। यह सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। सही जवाब होगा इसका भारत और रूस। भारत और रूस के बीच में हुआ। यह दक्षिणी रूस के वोल्गोग्राड क्षेत्र में आयोजित किया गया था और इसमें थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी ब्रिज 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के मध्य में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सही उत्तर क्या है इसका? सही उत्तर है नाटो सदस्य इसमें शामिल थे। नाटो सदस्य क्या है? नाटो, नाटो क्या है? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, बहुत ही सिंपल सा है। ठीक है, काफ़ी बार इसको एक्सप्लेन करके समझा चुके हूँ मैं। नाटो सदस्य देश, नाटो में कौन-कौन से देश आते हैं यह बताइएगा। ठीक है, कमेंट करके देखते हैं कितने लोगों को पता है नाटो के बारे में। सी ब्रिज 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? तो नाटो के जो सदस्य हैं देश, उनके मध्य में यह हुआ था। ठीक है, कहाँ पर? तो काला सागर में हुआ है आयोजित। काला सागर में अगर आयोजित हुआ है तो कौन सी सेनाओं ने पार्ट लिया होगा इसमें? कौन कौन सी सेनाओं के इसमें शामिल हुई होंगी? नौ सेनाएं होंगी। नेक्स्ट है इन यू नेफोर सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में है? इंपॉर्टेंट है इन इन न्यू नेफोर सैन्य अभ्यास। सही उत्तर है इसका भारत और यूरोपीय संघ। कहाँ पर हुआ था? तो यह अदन की खाड़ी में हुआ था आयोजित और इसमें नौ सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वरुण 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर है भारत और फ्रांस के बीच में हुआ है। भारत और फ्रांस के बीच में। कहाँ पर हुआ? तो अरब सागर में हुआ और इसमें पार्टिसिपेट करने वाली कौन सी सेनाएं थी? नौ सेनाएं थी।
Next question, desert flag sixth संस्करण सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर इसका ऑप्शन सी, बहुपक्षीय देशों के बीच में हुआ है। कहाँ पर हुआ था? तो यह यूएई में और अल डफरा एयरबेस में। ठीक है, वायु सेनाएं इसमें शामिल थी। कौन कौन से सेनाएं? वायु सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट, सैन्य अभ्यास खंजर 2021, इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। सैन्य अभ्यास खंजर 2021 किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर होगा इसका भारत और किर्गिस्तान। भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ है। कहाँ पर हुआ? तो यह किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में इसको आयोजित किया गया था। इसमें थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लापिरोज सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही उत्तर होगा इसका फ्रांस और क्वाड देशों के बीच में हुआ। अब देखिए, क्वाड देशों में अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान ऐसे देश इसमें आते हैं। ठीक है, लापिरोज सैन्य अभ्यास फ्रांस और क्वाड देशों के बीच में हुआ। कहाँ पर आयोजित हुआ था? बंगाल की खाड़ी में आयोजित हुआ था। इसमें पार्टिसिपेट करने वाली सेनाएं थी नौ सेनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शांतिर आग्रो सेना 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? सही जवाब ऑप्शन बी, भारत, भूटान, श्रीलंका और बांग्लादेश इनके बीच में हुआ। कहाँ पर हुआ? बांग्लादेश में हुआ। इसमें शामिल थी थल सेनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सी विजिल 2021 सैन्य अभ्यास किन किन के बीच में हुआ? सही उत्तर होगा इसका नौसेना, कोस्ट गार्ड और समुद्री एजेंसियां, इन सब के बीच में सी विजिल 2021 सैन्य अभ्यास हुआ। कहाँ पर हुआ? तो तेरह तटवर्ती राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वज्र प्रहार 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? वज्र प्रहार 2021, सही उत्तर होगा इसका भारत और अमेरिका के मध्य में हुआ। कहाँ पर हुआ आयोजित? हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुआ था और इसमें शामिल थी थल सेनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डस्ट लिक का जो दूसरा संस्करण हुआ था 2021 में, यह सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, डस्ट लिक का दूसरा संस्करण। सही उत्तर होगा इसका भारत और भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ है। उज्बेकिस्तान उत्तराखंड के रानीखेत में आयोजित हुआ था और उसमें थल सेनाएं शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पास एक्स 2021 सैन्य अभ्यास किन किन देशों के बीच में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सही जवाब होगा भारत और अमेरिका के मध्य में हुआ। कहाँ पर हुआ? हिंद महासागर में हुआ। अगर हिंद महासागर में हुआ है तो कौन सी सेनाएं शामिल होंगी? नौ सेनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रोपेक्स सैन्य अभ्यास किन किन के बीच में हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, क्योंकि यह भारत के तीनों सेनाओं के बीच में कराया गया था। ट्रोपेक्स सैन्य अभ्यास, तीनों सेनाएं कौन कौन सी है? थल सेना, वायु सेना और जल सेना। ठीक है, तीनों सेनाओं के बीच में हुआ था ट्रोपेक्स सैन्य अभ्यास।
बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन याद रखना है आप लोगों को। लास्ट क्वेश्चन, एम्फिक्स 2021 सैन्य अभ्यास किन किन के बीच में हुआ? चार ऑप्शन है आपके पास, क्या आपको इसका उत्तर पता है? एम्फिक्स 2021 सैन्य अभ्यास किन किन सेनाओं के बीच में हुआ? सही उत्तर होगा इसका भारत के तीनों सेनाओं के बीच में हुआ। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। ट्रोपेक्स और एम्फिक्स दोनों भारत की तीनों सेनाओं के बीच में कराया गया था। यह एम्फिक्स 2021 सैन्य अभ्यास कहाँ पर आयोजित हुआ? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में आयोजित किया गया था। आज की वीडियो में इतना ही। यही टॉपिक आपको सैन्य अभ्यास, युद्ध अभ्यास और कंबाइंड मिलिट्री प्रैक्टिस नाम से यह आपको टॉपिक मिल जाएगा। ठीक है, बहुत सारी जगहों पे आप इसे सैन्य अभ्यास के नाम से भी पढ़ेंगे और युद्ध अभ्यास के नाम से भी पढ़ेंगे, तो कंफ्यूज नहीं होगा। आपको दोनों जगह पर एक जैसे ही क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर्स से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बन जाएंगे, जैसे किस स्थान पर आयोजित हुआ और कौन सी सेनाएं इसमें शामिल थी। ठीक है, वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। Thank you.